हम सी ग्रेड के एग्जाम के लिए 10 परीक्षा पास करके भी हमें नौकरी नहीं मिलती है। आप नेता बनने के लिए कितना एग्जाम पास करते हैं? इनके लिए सबसे पहले एक क्वालिफिकेशन फिक्स करना चाहिए। जब ये परीक्षा पास करके नेता बनेंगे तब इन्हें परीक्षार्थियों का दर्द भी समझ में आएगा। ये सरकार पूरे तरीके से झूठ बोलती है युवाओं के साथ। ये प्रियंका गांधी भी जैसे वो लड़कियों के समर्थन में उतरती है और उन, उन्होंने अपना एक स्लोगन दिया है कि लड़की हूँ लड़के लूंगी, तो हम भी jharkhand की बेटियां हैं, हम भी लड़कियां हैं, हम भी अपनी नियुक्ति लड़के लेंगे।
आप भी दिल्ली जा रही हैं?
नहीं सर, मेरी डेढ़ साल की छोटी बच्ची है तो मेरे लिए जाना मुश्किल होगा, मैं यहीं रह के समर्थन करूंगी।
मतलब ये समझने के लिए थोड़ा सा बता रहे हैं कि एक टीम है जो यहाँ पर आंदोलन जारी रखेगा और दो प्रतिनिधि मंडल, दस महिलाएं दस पुरुष, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से जाके मुलाकात करेंगे। सवाल ये है कि आपने यहाँ पर हर नेता, हर मंत्री, हर विधायक से मुलाकात कर ली, अभी तक कोई इसका निर्णय नहीं आ रहा है। कैबिनेट के बैठक के दिन आप लोग ने मानव श्रृंखला बना करके नेताओं का ध्यान आकर्षण करने के लिए भी वहाँ खड़े रहे, बात कैबिनेट में नहीं उठी। अब अगर राहुल गांधी या और प्रियंका गांधी तक ये बात पहुंच भी जाती है और आगे कुछ नहीं होता है, तब आगे आप लोग क्या करेंगे?
सर, जब ये बात नहीं होगी तब की रणनीति तब सोचेंगे, लेकिन अभी हमारे पास एक उम्मीद की किरण है। अभी भी राहुल गांधी सर से हम मिलेंगे तो एक उम्मीद की किरण है कि शायद वो हमारे पक्ष में, चूँकि वो युवा युवा हैं तो युवाओं का दर्द समझते हैं और कुछ दिन पहले उन्होंने बेरोजगारी पे भी अपना एक बयान दिया था, तो शायद हम उनसे आशा कर सकते हैं कि वो हमारी बात को सुनेंगे। और माननीय प्रियंका गांधी भी जैसे वो लड़कियों के समर्थन में उतरती हैं और उन, उन्होंने अपना एक स्लोगन दिया है कि लड़की हूँ लड़के लूँगी, तो हम भी jharkhand की बेटियां हैं, हम भी लड़कियां हैं, हम भी अपनी नियुक्ति लड़ के लेंगे। ऐसे मुंह में आया खाना तो हम ऐसे तो ये सरकार को निगलने नहीं देंगे। ये सरकार मान, यहाँ पे आलमगीर आलम सर क्या कहते हैं कि विचार, ये इतने दिनों से कह रही थी कि पॉजिटिव निर्णय ले रही है, पंचायत सचिव के विषय में पॉजिटिव निर्णय ले रही है। अब ये पॉजिटिव निर्णय इस विषय में ले रही है कि आप कहते हैं कि इस नियुक्ति को वो फिर से लागू करेगी, फिर से नई नीति के तहत इसे लाएगी। तो सर को ना 2019 में जो हाईकोर्ट ने जजमेंट दिया था कि ये जो नई नीति, अब कोई भी niyojan niti बनेगी वो नई नई वैकेंसी के लिए प्रभावी होगी, पुरानी वैकेंसी का प्रभाव उस पर नहीं पड़ेगा। तो ये सर आप जजमेंट पढ़िए, आप जजमेंट पढ़िए, ये नेता आपको पढ़ाई नहीं आता ना, आपको हम समझाते हैं। आप पैरा 66 जाके जजमेंट 2019 में जो आई थी उसका पैरा 66 जाके पढ़िए, उसमें साफ साफ लिखा है कि आपको फॉर्मूला दिया गया है, दो फॉर्मूले के आधार पे आप चौबीसों जिले में नियुक्ति करा सकते हैं। और उसमें साफ साफ ये लिखा गया है कि ये जो नई niyojan niti बनेगी उससे पुरानी वैकेंसी प्रभावित नहीं होगी, चूंकि हमारी वैकेंसी 95% कंप्लीट है।
केवल हमें नियुक्ति प्रमाण पत्र देना बाकी है, इसलिए आप हमारी नियुक्ति को आहरित करने का सोच रहे हैं, तो ये हमारे मुंह में आया हुआ खाना है जो हम नहीं छोड़ेंगे। ये भूखे का, हम लोग सब भूखे हैं, यहाँ पे सब भूखे बैठे हैं। ये हमारे भूखा एक भोजन है जो आप हमसे छीनना चाहते हैं, हमारे हाथ का खाना है जो आप हमसे छीनना चाहते हैं। ये बिल्कुल सरकार को हम नहीं करने देंगे। जब सुप्रीम कोर्ट भी ये कहती है कि 90% वैकेंसी जो पूरी हो चुकी है वो आहरित आप नहीं कर सकते हैं, तो वो किस बिना पे इस वैकेंसी को वापस लेने की बात करती है?
तो ये बात आप लोगों को कहीं ना कहीं ऐसा फील हो रहा है क्या कि कोर्ट का ऑर्डर आने के बाद, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस होने के बाद भी कोर्ट सरकार से पूछ रही कि आप सोल्यूशन दीजिए, सोल्यूशन आने के बाद भी आपका कोई मैटर कोर्ट में नहीं फंसा हुआ है, फिर भी आप लोगों की नियुक्ति नहीं हो रही है, क्या ये आप लोगों को नहीं लग रहा कि इच्छा शक्ति की बात पे आ जा रही है?
इच्छा शक्ति की बात सर, ये सरकार पूरे तरीके से झूठ बोलती है युवाओं के साथ। अपने मैनिफेस्टो में कहती है कि वो आते ही पंचायत सचिव की नियुक्ति करेगी, तो उस समय इनको नहीं पता था कि हमारे हमारे वैकेंसी में क्या विवाद है या क्या अड़चने आ रही है। केवल इच्छा शक्ति का अड़चन है सर, केवल इच्छा शक्ति का अड़चन है। आपके पास दोनों रास्ते हैं, कोर्ट ने आपको रास्ता दे दिया है कि चौबीसों जिला में इन युवाओं की नियुक्ति कर सकते हैं आप, तो भी उस जो आपको फॉर्मूला दिया गया है उस पर आंख बंद करके है। जेएसएससी के सचिव से, से मिले, उन्होंने कहा कि हम पांच बार आपकी नियुक्ति को लेकर के आवेदन दे चुके हैं कि आपकी नियुक्ति कराई जा सकती है। कार्मिक विभाग आपकी नियुक्ति पे मौन है। ये कार्मिक विभाग किसके अंडर है? अगर इन मंत्रियों से नहीं समझ में आता तो अपने पद को छोड़ दीजिए। आलमगीर आलम सर बोलते हैं कि नई niyojan niti लाएंगे, उसके तहत हम नियुक्ति करेंगे। आ, आपकी आप नई पिछले सरकार की नीति को गलत ठहरा के, इन युवाओं को गलत ठहरा के आप नई नीति ला रहे हैं। तीन साल बाद अलग सरकार बनेगी, वो नई नीति लाएगी। तो हम युवा क्या केवल परीक्षा या आपकी नई नीति का शिकार होते रहेंगे? हम जो पाँच पाँच परीक्षा पास करके यहाँ बैठे हैं, क्यों परीक्षा पास करके बैठे हैं? हम सी ग्रेड के एग्जाम के लिए दस परीक्षा पास करके भी हमें नौकरी नहीं मिलती है। आप नेता बनने के लिए कितना एग्जाम पास करते हैं? कितने एग्जामों को पास करके आप नेता बनते हैं? कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाता। इसीलिए इन्हें ना जजमेंट जो है ना, इसीलिए नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि पढ़ाई लिखाई से तो इन नेताओं का वास्ता होता नहीं है। इनके लिए सबसे पहले एक क्वालिफिकेशन फिक्स करना चाहिए। जब ये परीक्षा पास करके नेता बनेंगे तब इन्हें परीक्षार्थियों का दर्द भी समझ में आएगा।
तो देखिए, पंचायत सचिव अभ्यर्थियों का मामला अब ranchi राजधानी से दिल्ली देश की राजधानी तक पहुंचने वाली है। अब देखना यह होगा कि वहां इन लोगों की मुलाकात राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से होती है या नहीं। अगर होती भी है तो क्या इस पे कोई पॉजिटिव निर्णय लिया जा सकेगा। आप देख रहे हैं The Followup, अपने सहयोगी अमित के साथ मैं ऋषभ। धन्यवाद।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.